भले ही वीगन डायट के काफी सारे फाइदे हैं, फिर भी डॉक्टर्स हमें वीगन डायट पे जाने की सला नहीं देते हैं। Medical Studies के हिसाब से वीगन डायट हमारी सेहत के लिए सही नहीं है। डॉक्टर्स ये कहते हैं कि वीगन डायट पे जाने के फाइदों को हम सब नजर अंदास तो नहीं कर सकते लेकिन उसके साथ ही उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी है जिसे हमें इग्नॉर नहीं करना चाहिए तो चलिए देखते हैं आखेर डॉक्टर्स वीगन डायट पे जाने की सला क्यों नहीं देते हैं शुरू करने से पहले हमारे चैनल से डेली अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो चलिए अब शुरू करते हैं और जानते हैं वीगन डायेट से जुड़े कुछ प्रॉब्लम्स डॉक्टर्स कहते हैं कि हमारा पाचन तंत्र और हमारा मेटबॉलिजम एक जैसा काम करता है और हम इंसान जड़ी बुटी खा के जिवित नहीं रह सकते हैं हमारे शरीर को और भी कई तरह के खाने की जरूरत होती है जैसे कि अगर आप शेर को सिर्फ सलात देंगे तो वो गाई नहीं बन जाएगा और तो और सिर्फ सलात खाने से शेर मर भी सकता है तो चलिए अब देखते हैं इसका मेडिकल एक्स्प्लेनेशन डॉक्टर्स का ये कहना है कि जो फोड प्रोडक्स वीगन डाइट में इस्तमाल होते हैं वो एक तरीके से सब चीजों का मिश्रन है कुछ खाने से आपको प्रोटीन मिलता है, कुछ से फाट्स, कुछ से मिनरल्स और कुछ से वाइटमिन्स लेकिन इन प्रोडक्स में ऐसे खाने भी है जो आपकी हेल्प के लिए सही नहीं है जैसे की वेजिटेबल्स अगर वो खराब हो या फर कुछ दिन पुराने हो वैसे ही काफी सारी बाते हैं जिनका वीगन डाइट में खयाल रखना पड़ता है और कुछ लोगों को तो वीगन ये कॉंसेप्ट ही क्लियर नहीं है तो उससे जुड़े इतनी बड़ी लिस्ट में से सही खाना ढूंडना जो कि उनकी सेहत को सूट हो ये काफी मुश्किल टास्क है वीगन डाइट क्यों नहीं करनी चाहिए इसका एक सिंपल एक्स्प्लेनेशन डॉक्टर ने दिया है वीगन प्रड़क्स में एक ही प्रड़क्स में आपको सब जरूरी चीजे नहीं मिल पाती है कुछ फ्रूट प्रड़क्स में मिनेरल्स ज्यादा होते है तो कुछ में वाइटमिन्स ज्यादा होते है और अगर ऐसे में आपको सही नॉलेज नहीं होगी तो शायद आप आपकी बोड़ी को सही मात्रा में जरूरी चीज़े नहीं दे पाएंगे जिससे आपको आगे चलके health related problems आ सकती है Vegan diet related डॉक्टर्स की कुछ सलाथ देख लेते है Vegan diet follow करना बंद करे अगर आप फिर भी vegan diet follow करना चाते हो तो डॉक्टर्स के पास regularly visit करते रहे ताकि डॉक्टर्स आपको बता सके के आपके बोड़ी में क्या चीज़ कम हो रही है और उसके अनुसार आप आपके खानी की choices ले सके वीगन होनी से पहली एक बार nutritionist से मिले और उससे बरोबर diet plan बनवा के लिए केवल online चीज़े देख के वीगन डाइट फॉलो ना करें वीगन डाइट हर किसी के शरीर के लिए नहीं बना है बहुत सारे fruits और vegetables खाने से आपको digestive problems भी हो सकती है ऐसी काफी सारी चीज़े है जो हमारे शरीर के लिए अच्छी होती है लेकिन अगर उसे सही तरह से नहीं किया जाए तो problems भी हो सकती है वैसे ही वीगन डाइट का भी यही सीन है अगर सही तरह से करो तो बहतरीन फाइदे आपको मिलेंगे और अगर नहीं तो अब तो आपको इसके नुकसान भी पता चल ही गए है आप वीगन डाइट के बारे में क्या विचार रखते हैं हमें जरूर बताए और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें